हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel Dhruv English classes with chemistry and physics note. बच्चों, मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ कक्षा 12वीं का रसायन शास्त्र का जो अभी अर्धवर्ष अर्धवार्षिक परीक्षा होने वाला है 15 या 16 दिसंबर से, उसके लिए बहुत ही कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आने वाले हैं। और मैं ये गारंटी दे सकता हूँ कि आप चाहे किसी भी स्कूल में हो, कोई भी कक्षा में, मतलब किसी भी संस्था में हो, आपको इसमें से लगभग लगभग 70 से 80% क्वेश्चन आपको अपने प्रश्न पत्र में दिखाई देंगे। तो चलिए दोस्तों, समय को व्यस्त अभी व्यस्त न करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो हमारे सामने जो पहला प्रश्न है वो इस प्रकार है कि रॉक साल्ट संरचना वाले क्रिस्टलों में प्रत्येक आयन की समन्वय संख्या कितनी होती है। तो मैंने आप लोगों को फर्स्ट वाले लेसन में, जिसको हम लोग ठोस प्रावस्था कहते हैं, उसमें बताया था रॉक साल्ट क्रिस्टल क्या होता है, है ना। वहाँ पर जो समन्वय संख्या होती है, मतलब जो उसके पॉजिटिव आयन है कितने नेगेटिव आयन से घिरे रहते हैं, या फिर नेगेटिव आयन कितने पॉजिटिव चार्ज से घिरे रहते हैं, उसको उसको हम लोग समन्वय संख्या कहते हैं। तो हमको बताना है कि रॉक साल्ट जो संरचना होती है लाइक आपका एन ए सी एल, उसमें आ, जो क्रिस्टल है उसके जो आयन होते हैं, जैसे कि धन आयन कितने ऋण आयन से घिरा रहता है, उसी प्रकार से ऋण आयन कितने धन धन आयन से घिरा रहता है। ठीक है, आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है डोपिंग क्या है, इसके उपयोग लिखिए। इसके बारे में तो मैं आप लोगों को बहुत ही सेमीकंडक्टर जब पढ़ाया हूँ तो बहुत अच्छे से बता चुका हूँ डोपिंग के बारे में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, त्रिज्या अनुपात से आप क्या समझते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इसमें मैं आप लोगों को थोड़ा-थोड़ा क्वेश्चन ही बता, क्वेश्चन तो पूरा बताऊँगा और उससे संबंधित जो आंसर होंगे उसको भी मैं थोड़ा-थोड़ा एक्सप्लेन करते जाऊँगा। तो देखते हैं तीसरा, त्रिज्या अनुपात से आप क्या समझते हैं। त्रिज्या अनुपात कहने का मतलब होता है कि जब भी कोई आ, क्रिस्टल का फॉर्मेशन होता है, किसका फॉर्मेशन होता है, क्रिस्टल का फॉर्मेशन होता है। तो क्रिस्टल के फॉर्मेशन के समय उसमें जो पॉजिटिव चार्ज पार्टिसिपेट करते हैं और नेगेटिव चार्ज पार्टिसिपेट करते हैं, तो उनके आयनों का जो अनुपात होता है, जैसे कि मैं बात करूं, सपोज करो अगर धन आयन की संख्या 6 है और ऋण आयन की संख्या क्या है, 4 है, तो इनका जो रेशियो होगा उसी को हम लोग क्या कहेंगे, त्रिज्या अनुपात कहेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न क्रमांक पांचवा, मोललता की परिभाषा व इसके सूत्र दीजिए, है ना। जिनको मोललता नहीं आएगा समझ जाओ वो 12वीं पास नहीं हो सकता। तो प्रश्न क्रमांक चौथा है हमारे पास, यहाँ पर देखिए मोललता की परिभाषा लिखिए व इसके सूत्र भी लिखिए। तो इसमें आप लोगों को, मैंने आप लोगों को बताया था कि मोललता क्या होती है, एक हज़ार, हाँ, सॉरी, एक किलोग्राम विलायक में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या। ठीक है, आगे देखते हैं प्रश्न क्रमांक पांचवा है, सेल स्थिरांक किसे कहते हैं, इसकी इकाई लिखिए। इसके, इसके लिए भी मैंने आप लोगों को बहुत ही, इसको भी मैंने आप लोगों को डिटेल से पढ़ाया है, आप लोग देख सकते हो। प्रश्न क्रमांक छठवां देखते हैं, इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत के आधार पर ऑक्सीकरण व अपचयन अभिक्रिया को स्पष्ट कीजिए। तो मैंने आप लोगों को जब रेडॉक्स रिएक्शन पढ़ाया विद्युत रसायन में, तो वहाँ पर मैंने आप लोगों को इसको बहुत ही सरलता के साथ बताया था कि इसको एक था आपका ऑक्सीडेशन और दूसरा था रिडक्शन, है ना। तो जब हम लोग इसके ओल्ड थ्योरी की बात बारे में बात कर रहे थे तो ओल्ड थ्योरी हमारा ये कहता था कि अगर किसी मॉलिक्यूल में ऑक्सीजन या किसी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला एटम ऐड हो रहा है तो उसको हम लोग ऑक्सीकरण कहते हैं, ऑक्सीडेशन कहते हैं। उसी प्रकार से अगर किसी मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन या फिर किसी धन विद्युतीय तत्वों का क्या हो रहा है, योग हो रहा है, तो उसको हम लोग रिडक्शन कहते थे। लेकिन इस अवधारणा को बाद में क्या कर दिया गया, बाद में नेग्लेक्ट कर दिया गया और एक नई थ्योरी आई जिसको हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी। तो क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत के आधार पर ऑक्सीकरण व अपचयन की अभिक्रिया को स्पष्ट कीजिए। तो इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत में हम लोगों ने पढ़ा कि ऑक्सीकरण वह अभिक्रिया होती है जहां पर कोई भी मॉलिक्यूल इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है, ठीक है। उसी प्रकार से रिडक्शन वह अभिक्रिया होती है जहां पर कोई भी मॉलिक्यूल इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है। तो इन दोनों के बिहाफ पर हम लोगों को क्या करना है, ऑक्सीकरण अवस्था को बताना है, ऑक्सीकरण संख्या को और अपचयन को बताना है। तो इस प्रकार आप लोग देख सकते हो, मैं आप लोगों को थोड़ा सा एग्जाम्पल भी बता देता हूँ इसका। जैसे कि मैं ले रहा हूँ यहाँ पर जिंक, है ना। तो जिंक क्या होता है, जिंक दो इलेक्ट्रॉन को त्याग कर बना लेता है जेड एन टू प्लस और साथ में निकल जाता है यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन। तो ये होगा आपका ऑक्सीकरण। क्या होगा भाई, ऑक्सीकरण, है ना। उसी प्रकार से हम लोग देखें तो दूसरे वाले में अगर हम लोग बात करते हैं रिडक्शन की, तो रिडक्शन में क्या होता है कि यहाँ पर कोई भी मॉलिक्यूल लाइक आपका मैं ले लेता हूँ कॉपर, है ना। कॉपर क्या करता है, कॉपर के पास पहले टू पॉजिटिव चार्ज रहता है, वहाँ से ये दो इलेक्ट्रॉन जिसके जिसको किसने त्यागा है भाई, जिसको त्यागे हैं इस जिंक ने, तो उसको एक्सेप्ट कर लेता है और ये बना लेता है। इसको मैं यहाँ पर दिखाता हूँ आपको अभिक्रिया को। ये क्या बना लेता है, ये जो आपका जी कॉपर है वो दो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके बना लेता है कॉपर, ठीक है। पहले क्या था ये देखो, कॉपर आयन था, इसने दो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया तो इसके दो पॉजिटिव चार्ज और इसके दो नेगेटिव चार्ज आपस में न्यूट्रलाइज हो गए और क्या बचा फिर आपके पास, केवल और केवल कॉपर। क्लियर है इतना? आगे बढ़ते हैं। देखिए प्रश्न क्रमांक सातवां है, एक सेकेंड। देखिए प्रश्न क्रमांक सातवां है आपके सामने, कांच को अतिशीतित द्रव क्यों माना जाता है। और ये जो क्वेश्चन है आपके सीजी, सीजी बोर्ड ने जो डिजाइन किया वहाँ पर भी है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कांच को अतिशीतित द्रव क्यों माना जाता है। तो भाई कांच क्या है, कांच है एक प्रकार का ठोस, ठीक है, ठोस है तो इसमें क्या होना चाहिए, आ, कहना चाहिए इसमें पिघलने का या फिर बहने का गुण नहीं होना चाहिए। लेकिन कांच एक ऐसा ठोस है जिसमें द्रव के समान भी गुण पाया जाता है, अर्थात द्रव के समान इसमें क्या होता है, द्रवित होने का गुण पाया जाता है। द्रवित होने का गुण या फिर द्रव के समान, द्रव के समान बहने का गुण भी पाया जाता है। किसमें? कांच में, है ना, द्रव के समान बहने का गुण पाया जाता है। इस कारण से कांच को अतिशीतित द्रव कहा जाता है। कांच ठोस है, उसके बावजूद इसमें द्रव के समान बहने का गुण पाया जाता है, है ना। किसका गुण पाया जाता है? बहने का गुण पाया जाता है। इस कारण से इसको हम लोग अतिशीतित द्रव कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, दुर्बल विद्युत अपघट्य किसे कहते हैं, एक उदाहरण दीजिए। तो ये तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है भाई, इसको मेरे ख्याल से बताने की आवश्यकता नहीं है। तो चलो मैंने आपको जैसा बोला है तो बता देता हूँ दुर्बल विद्युत अपघट्य क्या होता है कि ऐसे विद्युत अपघट्य या वे पदार्थ जो जलीय विलयन में पूरी तरह से आयनित नहीं होते, है ना, वे पदार्थ जो जलीय विलयन में पूरी तरह से आयनित नहीं होते, ऐसे पदार्थ को हम लोग क्या कहते हैं, दुर्बल विद्युत अपघट्य कहते हैं, है ना। मतलब क्या होता है, अगर मैं जैसे कि मैं ले लेता हूँ यहाँ पर सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड एक प्रबल विद्युत अपघट्य, इसको मैं जल में घोलता हूँ तुरंत ये एन ए प्लस और ओ एच माइनस में अपघट्य टूट जाता है। ठीक है, यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं तो सोडियम हाइड्रोक्साइड तुरंत एन ए प्लस और ओ एच माइनस में टूट जाता है, तो ये होगा हम लोगों का प्रबल विद्युत अपघट्य। और यहीं पर बताता हूँ मैं आप लोगों को दुर्बल विद्युत अपघट्य। तो दुर्बल विद्युत अपघट्य जैसे कि आप लोगों का आ, ले सकते हैं हम लोग C H three C double O H, क्या पता है आप लोगों को इसका नाम क्या है? इसका नाम है एसिटिक एसिड। क्या है भाई? Acetic acid. तो जब हम लोग एसिटिक एसिड को वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो ये पूरी तरह से आयनित नहीं होता, आयोनाइज्ड नहीं होता। इस कारण से ये क्या है, एक प्रकार का दुर्बल विद्युत अपघट्य है। ठीक है, तो आ गया होगा आप लोगों को आई होप समझ में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आइसक्रीम में जिलेटिन क्यों मिलाते हैं? ये है आपका पृष्ठ रसायन का एक महत्वपूर्ण प्रश्न, इसको भी आप लोग छोड़ना मत। आइसक्रीम में जिलेटिन क्यों मिलाते हैं? प्रश्न क्रमांक दसवां देखिए, शून्य समूह किसे कहा जाता है, है ना। शून्य समूह के बारे में आप लोग पढ़े होंगे तो उसको देख लेना आप लोग। उसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक ग्यारहवा, वास्तविक विलयन और कोलाइडी विलयन में अंतर लिखिए। तो बच्चों इसका अंतर, अंतर बहुत ही सिंपल है और सरल है। आपको किसके बारे में पूछा जा रहा है देखिए, एक मिनट, आपको क्वेश्चन किया गया है वास्तविक विलयन। वास्तविक विलयन क्या होते हैं? वास्तविक विलयन ऐसे विलयन होते हैं जिनमें कणों का आकार क्या होता है, बहुत ही छोटा होता है, जिसको हम लोग अपनी नग्न आँखों से या खुली आँखों से नहीं देख सकते। लेकिन जो हमारे पास कोलाइडी विलयन होते हैं उनके कणों का आकार वास्तविक विलयन के कणों के आकार से बड़ा होता है। ठीक है, इसमें और बहुत सारे अंतर है, आप लोग इसको देख लेना। अगर हम लोग बात करें वास्तविक विलयन की तो इसमें जो कणों का आकार होता है वो एक नैनोमीटर से क्या होता है, कम होता है, और इसमें एक नैनोमीटर के एक एक नैनोमीटर से ज़्यादा होता है, है ना। इसमें और बहुत सारे अंतर हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न क्रमांक बारहवा। प्रश्न क्रमांक बारहवा क्या कह रहा है? बारहवा कह रहा है अधिशोषण तथा अवशोषण में अंतर लिखिए। ठीक है, अधिशोषण तथा अवशोषण। तो बच्चों जब मैंने आप लोगों को अधिशोषण और अवशोषण पृष्ठ रसायन बताया, पढ़ाया, तो बताया था कि जैसे कि मैं बात कर लेता हूँ, मेरे पास यहाँ पर कोई वस्तु रखी हुई है। ठीक है, अब इसमें दो प्रकार की घटना होती है। एक सपोज करो मैं मानता हूँ यहाँ पर क्या है, बहुत सारी इस प्रकार देखो मैं डायग्राम बना रहा हूँ, यहाँ पर बहुत सारे क्या है, कुछ कण हुए, कण हैं। अब ये कण क्या करते हैं, इसके पृष्ठ पर आकर के चिपक जाते हैं इस प्रकार से। ठीक है, कोई भी कण क्या होता है, किसी वस्तु के पृष्ठ पर आकर के उसकी सतह पर आकर चिपक जाता है, तो उस घटना को कहते हैं हम लोग क्या कहते हैं, अधिशोषण, है ना। क्या कहते हैं, अधिशोषण, एडजॉर्प्शन। ठीक है, अधिशोषण। लेकिन अगर मैं बात करूं, ये जो वस्तु यहाँ पर रखी हुई है, कौन सी वस्तु, ये जो वस्तु यहाँ पर रखी हुई है वो आकर के इस वस्तु के अंदर जा कर के जम जाता है या फिर अंदर चला जाता है, और इस अंदर वाले भाग को हम लोग क्या कहते हैं, स्थूल कहते हैं। हिंदी में क्या कहते हैं, स्थूल कहते हैं, और इंग्लिश में कहा जाता है इसको बल्क। ठीक है, तो जब कोई वस्तु पृष्ठ पर चिपकता है या जब कोई वस्तु या जब कोई पदार्थ या कण किसी वस्तु के पृष्ठ पर आकर के चिपक जाता है तो उस घटना को कहा जाता है अधिशोषण। और जब कोई वस्तु या पदार्थ दूसरे वस्तु या पदार्थ के अंदर जाके क्या हो जाता है, अंदर चला जाता है, तो उसको हम लोग कहते हैं अवशोषण। क्या कहते हैं भाई, अवशोषण। ठीक है, अवशोषण, है ना। अगर आप लोगों को यहाँ पर कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग मेरा chemistry का चैनल देख सकते हो, वहाँ पर आप लोग कमेंट करना, मैं आप लोगों को इसका रिप्लाई दूंगा, बिल्कुल करूँगा। और चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न क्रमांक तेरह। प्रश्न क्रमांक तेरह हमसे ये कह रहा है, सांद्र सल्फ, सांद्र नाइट्रिक अम्ल सूर्य के प्रकाश में पीला पड़ जाता है क्यों? ठीक है, उसके बाद प्रश्न क्रमांक चौदह है, कैल्शियम क्लोराइड ठंडे देशों में बर्फ हटाने में प्रयुक्त होती है, इसका कारण बताइए। प्रश्न क्रमांक पंद्रह है, अभिक्रिया की दर को परिभाषित कीजिए। तो दोस्तों भी मेरे पास उतना आ, इस वीडियो के लिए प्रॉपर थोड़ा समय कम है, तो क्योंकि इसके इसके बारे में मेरे को अब थोड़ी सी आप लोगों को जानकारी देनी है। अगर इसका आप लोग कंप्लीट सॉल्यूशन चाहते हैं विथ नोट के साथ तो प्लीज़ कमेंट करें। और ज़्यादा एक एक शर्त है, इसके लिए आप लोगों को वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना पड़ेगा, हमारे चैनल को लाइक करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तभी मैं आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट इसका क्या करूँगा, पूरा हैंड मेड नोट्स प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, प्रश्न क्रमांक पंद्रह देखते हैं, अभिक्रिया की दर को परिभाषित कीजिए। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभिक्रिया की दर को परिभाषित कीजिए। ठीक है, या फिर क्वेश्चन को ऐसे पूछ सकते हैं, अभिक्रिया की दर से आप क्या समझते हैं, है ना। चलिए देखते हैं अभिक्रिया की दर क्या होती है। तो इकाई समय में अभिकारक या जैसे कि आप लोग, मैं चलो पहले पहले एग्जांपल देता हूँ, फिर उसका आप लोगों को क्या करा दूंगा मैं, परिभाषा ही बता दूंगा, है ना। तो मेरे पास यहाँ पर क्या है, एक रिएक्टेंट है, आर है, और इधर से है मेरे पास, यहाँ पर है मेरे पास प्रोडक्ट है। तो जब अभिक्रिया शुरू नहीं होगी तो इसकी सांद्रता क्या होगी, एक समय मान लेता हूँ, तो जब अभिक्रिया शुरू नहीं होगी तो इसकी सांद्रता क्या होगी, जीरो होगी, प्रारंभिक सांद्रता। लेकिन जैसे जैसे अभिक्रिया बढ़ती जाएगी वैसे वैसे इसकी सांद्रता में क्या होगी, कमी आती जाएगी और इसकी सांद्रता में वृद्धि होती जाएगी। तो अब अभिका अभिक्रिया की दर क्या हुई, मतलब दर कहने का मतलब होता है कि ये जो अभिक्रिया है वो किस वेग से बढ़ रहा है, इसमें क्या क्या परिवर्तन हो रहा है, किसमें, अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में। तो अभिक्रिया की दर क्या कहलाती है, इकाई समय में अभिक्रिया की दर कहलाती है, इकाई समय में, इकाई समय में अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में होने वाला परिवर्तन। किसकी सांद्रता में, अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में होने वाला परिवर्तन क्या कहलाता है, अभिक्रिया की दर कहलाता है, सांद्रता में होने वाला परिवर्तन। ठीक है बच्चों, चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न क्रमांक सोलह है, किस हैलोजन द्वारा जल को ऑक्सीजन से ऑक्सीकृत किया जाता है तथा अत्यधिक ऊर्जा उत्पन्न होती है। ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को हैलोजन फैमिली के जितने भी मेंबर उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा, तब आपको इसका आंसर पता चलेगा। ठीक है, प्रश्न क्रमांक सत्रह देखते हैं, संक्रमण तत्व किसे कहते हैं। ठीक है, संक्रमण तत्व ट्रांजिशन एलिमेंट किसे कहते हैं भाई, संक्रमण तत्व।
किसी को पता है क्या? चलिए देखते हैं संक्रमण तत्व क्या होता है। तो वे तत्व जिनमें अंतिम इलेक्ट्रॉन कहाँ पे प्रवेश करते हैं? डी कक्षक में। तो जितने भी आपके डी ब्लॉक के एलिमेंट हैं सभी के सभी क्या कहलाते हैं? संक्रमण तत्व कहलाते हैं, जिनमें अंतिम कक्षक कहाँ प्रवेश, अंतिम इलेक्ट्रॉन कहाँ पे प्रवेश करते हैं? डी कक्षक में प्रवेश करते हैं, जिसके पास क्या होता है? रिक्त डी कक्षक पाया जाता है, है ना। और ये पीरियोडिक टेबल में एस ब्लॉक और पी ब्लॉक तत्वों के बीच में पाया जाता है। तो ये है आपके संक्रमण तत्व। अब इसमें और एक्स्ट्रा क्या ऐड कर सकते हो आप लोग? इसमें एक्स्ट्रा आप लोग ऐड कर सकते हो कि संक्रमण तत्व इनकी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यहाँ से होता है, या फिर इनका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है वो आप लोग लिख सकते हो। ठीक है, प्रश्न क्रमांक सोलह देखते हैं, सॉरी अट्ठारह देखते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर दिया हुआ है K three C O C two O four, उसके बाद ये थ्री, ठीक है, इसका आप लोगों को I P S C नामकरण करना है। यहाँ पर देखिए दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है M N H two O six two plus. अच्छा, इसका नाम क्या होगा हम लोग देखें तो यहाँ पर देखिए एच टू ओ है मतलब यहाँ जल है, जल को हम लोग क्या बोलते हैं? एक्वा बोलते हैं। एज अ लिगेंड यहाँ पर क्या कर रहा है? काम कर रहा है। किसकी भांति काम कर रहा है? ये लिगेंड की भांति काम कर रहा है, है ना। लिगेंड मतलब इलेक्ट्रॉन डोनर है। अब देखिए इसका नाम अगर मैं लिखना चाहूँ दूसरे वाले का तो क्या हो जाएगा? देखो यहाँ पर सबसे पहले आ, हम लोग क्या करते हैं, जो भी धनायन होता है उसका नाम लिखते हैं। तो मैग्नीज हमारा धनायन है, है ना, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? सबसे पहले हम लोग यहाँ पर लिखेंगे, चलिए यहाँ पर हम लोग लिखेंगे, एक मिनट थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। यहाँ पर हम लोग लिखेंगे, देखो पोट, जैसे कि ऊपर वाले में आपके पास पोटेशियम है जो कि आपके स्क्वायर ब्रैकेट के, देखो यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर में है ये पोटेशियम, तो हम लोग आयन को पहले लिखते हैं। लेकिन जब हमारे पास स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर में कोई आयन हो या बाहर में आयन ना हो तो हम लोग सीधा सीधा जाते हैं किसके पास? लिगेंड के पास, और लिगेंड का लिखते हैं हम लोग सबसे पहले संख्या। तो देखिए यहाँ पर एच टू ओ ब्रैकेट के बाहर कितना है? छः है। छः को chemistry की भाषा में कहा जाता है क्या? हेक्सा, ठीक है। उसके बाद लिगेंड कौन सा है? वाटर है, तो वाटर को हम लोग क्या कहते हैं? एक्वा, तो ये हो जाएगा हेक्सा एक्वा। उसके बाद कौन सा हमारे पास आयन है? सॉरी कौन सा हमारा केंद्रीय धातु परमाणु है? मैग्नीज, तो ये जाएगा हेक्सा एक्वा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे लिखेंगे मैग्नीज, है ना। उसके बाद कितने चार्ज है इसके पास? टू प्लस, तो टू प्लस चार्ज हमको एग्जैक्ट है, मतलब यहाँ पर हम लोग इसका एक्चुअल में ऑक्सीकरण अवस्था निकलना होता है स्मॉल ब्रैकेट के अंदर, तो सबसे पहले हमको इसकी ऑक्सीकरण अवस्था निकालनी पड़ेगी। अच्छा, ऑक्सीकरण अवस्था कैसे निकालते हैं अगर आपको नहीं पता है तो प्लीज़ चैनल में कमेंट कीजिए, आप लोगों को मैं इसके भी वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा।
ठीक है, तो हेक्सा एक्वा मैग्नीज, इसके बाद आप लोग इसका ऑक्सीकरण अवस्था निकालोगे तो जो भी आएगा वो यहाँ पे रहेगा। जैसे कि मैं सपोज मानता हूँ इसको एक्स मान लेता हूँ, तो इसका नाम हो जाएगा हेक्सा एक्वा मैग्नीज, जो भी इसका ऑक्सीकरण अवस्था है। ठीक है, उसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक उन्नीस, समपरासरी विलयन किसे कहते हैं? तो बताइए समपरासरी विलयन कैसे किसे कहते हैं? ऐसा ऐसा विलयन जिसका परासरण दाब क्या हो, एक समान, उसको हम लोग क्या कहते हैं? समपरासरी विलयन कहते हैं, है ना। द्रव्यमान प्रतिशत क्या है, इसके बारे में आप लोगों को मैं ग्यारहवीं दसवीं दोनों में पढ़ाया, सॉरी ग्यारहवीं और बारहवीं दोनों में पढ़ाया हूँ अच्छे से। परासरण क्रिया क्या है, इसको परिभाषित कीजिए। तो परासरण क्रिया आप लोग दसवीं में पढ़े हो, ग्यारहवीं में पढ़े हो और बारहवीं में भी पढ़े हो। तो क्या होती है परासरण क्रिया कि जब पदार्थ के कण अधिक सांद्रता से कम सांद्रता वाले विलयन की ओर, या सॉरी बोल ऐसे बोल सकते हैं, जब कोई कण कम सांद्रता से अधिक सांद्रता वाले विलयन की ओर अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर क्या होते हैं, गुजरते हैं, तो उस प्रक्रिया को हम लोग परासरण कहते हैं। उसके बाद प्रश्न क्रमांक बाईस देखिए, ओजोन एक प्रबल ऑक्सीकारक है, रासायनिक समीकरण द्वारा स्पष्ट कीजिए। तो मैंने जब आप लोगों को क्या पढ़ाया, पी ब्लॉक एलिमेंट पढ़ाया, तो इसके बारे में बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से मैंने आपको समझाया है, एक बार आप लोग जाके चेक कर लेना इसको। ठीक है, प्रश्न क्रमांक तेईस देखिए, कॉपर सी यू प्लस रंगहीन है परंतु सी यू टू प्लस रंगीन होता है, क्यों? तो बच्चों ये ये सबसे बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, क्योंकि ये न तो हमारे केवल पढ़ाई के लिए है बल्कि हम लोगों के दैनिक जीवन में जो भी आ, कहना चाहिए हम लोग कलरफुल चीज़ें या कलरलेस चीज़ें देखते हैं उसके लिए बहुत ही इफेक्टिव चीज़ है, इसको हम लोग जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो आपको क्वेश्चन किया गया है copper two sorry copper plus या सी यू प्लस क्या होता है, रंगहीन, कलरलेस होता है, क्यों? तो सबसे पहले इसको क्या करोगे आप लोग, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालोगे। अगर मैं बात करूं कॉपर की सामान्य अवस्था इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो ये होता है थ्री डी नाइन और फोर एस टू, ये सामान्य होता है। लेकिन अगर हम लोग बात करें कॉपर की तो ये होता है हमारा एक अपवाद, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाता है थ्री डी टेन और ये हो जाता है भैया फोर एस वन, कितना, फोर एस वन। अब देखो यहाँ पर क्या है, एक पॉजिटिव चार्ज है, कितना है, एक पॉजिटिव चार्ज, और chemistry में पॉजिटिव चार्ज का मतलब क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन की कमी, है ना, एक इलेक्ट्रॉन की कमी होती है भाई। तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन क्या होगा, बाहर चला जाएगा, तो बचेंगे आपके पास कितना, थ्री डी टेन। अब थ्री डी के लिए अगर मैं यहाँ पर क्या करूँ, ऑर्बिटल बनाऊँ इस प्रकार से, तीन चार और ये पाँच, तो देखो दस इलेक्ट्रॉन है अपन पास, तो यहाँ भर देते हैं एक, यहाँ पर दो, यहाँ पर तीन, यहाँ पर चार, यहाँ पर पाँच, और ये छः, ये सात, ये आठ, ये नौ और ये दस, है ना। अब देखिए कहीं आपको अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं क्या यहाँ पे? देखो यहाँ पर दिख रहे हैं, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर नहीं दिख रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि कॉपर प्लस में या सी यू प्लस में आपके पास एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन या लोन पेयर इलेक्ट्रॉन क्या है, मौजूद नहीं है। तो जिस परमाणु के पास अगर क्या ना हो, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ना हो, तो वो कैसा होता है, वो होता है आपका रंगहीन। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे रंगहीन। कौन होगा भाई, सी यू प्लस। लेकिन जब हम लोग बात करते हैं किसकी, सी यू टू प्लस की, तो सी यू टू प्लस का मैं बहुत ही इंट्रक्शन, मतलब बता रहा हूँ, बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान देना आप लोग। जब हम लोग बात करते हैं सी यू टू प्लस की, तो यहाँ पर होता क्या है, कॉपर टू प्लस, इसका मैं सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखूँ तो ये होता है three D ten four S one. अब होगा क्या, ये टेन है ना, थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा है, फोर एस वन। अब यहाँ से देखो भाई, दो इलेक्ट्रॉन बाहर जा रहे हैं, मतलब इसका मतलब होता है दो इलेक्ट्रॉन की यहाँ पर कमी हो रही है। तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन जाता है आपका जिसके लिए एन का मान क्या हो, ज़्यादा हो। तो थ्री डी और फोर एस में किसकी, किसके लिए एन का मान ज़्यादा है, फोर है ना, मतलब एन का मान जो फोर है वो ज़्यादा होगा। तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलेंगे, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन एक ही है, तो चलो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन हम लोगों ने निकाल दिया। अब निकालना कितना है टोटल हम लोगों को, यहाँ पर देखो, यहाँ पर हम लोगों को निकालना है टोटल दो इलेक्ट्रॉन। तो अब मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ पर डी से भी एक इलेक्ट्रॉन निकाल लेता हूँ, तो one plus one is equal to two electron. अब यहाँ पर जो नया कॉन्सेप्ट आता है वो आता है, अब बच गए भैया आपके पास थ्री डी में नौ इलेक्ट्रॉन, है ना। अब इसका आप लोग क्या बनाओ, यहाँ पर ऑर्बिटल डायग्राम बनाओ, तो एक दो तीन चार और ये पाँच। अब फटाफट हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन को फिल करते हैं, one two three four five. कितने इलेक्ट्रॉन है भाई हमारे पास, नाइन इलेक्ट्रॉन, तो ये हो जाएगा सिक्स सेवन एट नाइन। अब देखो मज़ेदार बात यहाँ पर ये है कि कॉपर टू प्लस के कंडीशन में मेरे पास बच रहा है एक क्या, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। और जिस मॉलिक्यूल के पास या जिस एटम्स के पास क्या होता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है, वो होता है भैया आपका पैरामैग्नेटिक। और जो पैरामैग्नेटिक है वो ऑब्वियसली क्या होगा, वो होगा आपका कलरफुल। क्या होगा, कलरफुल, मतलब रंगीन। ठीक है, तो ये अंतर है इसका, क्लियर है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न क्रमांक चौबीस देखिए आपका लॉन्ग क्वेश्चन है, इसके बारे में आप लोगों को डीपली एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, इसके लिए आप लोगों को मेरे यूट्यूब चैनल को पहले लाइक सब्सक्राइब करना पड़ेगा, फिर मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। तो देखिए प्रश्न क्रमांक चौबीस, क्वथनांक के उन्नयन तथा आणविक द्रव्यमान में संबंध स्थापित कीजिए। अच्छा, यहाँ पर बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, टिप्पणी लिखिए स्वर्ण संख्या, है ना। उसके बाद यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है अपोहन या डायलिसिस। ठीक है, क्या क्या क्वेश्चन है यहाँ पर बच्चों, देखो स्वर्ण संख्या गोल्ड नंबर है ना, गोल्ड नंबर हमारे ध्रुव सर का फेवरेट। उसके बाद देखते हैं अपोहन, जिसको हम लोग कहते हैं डायलिसिस। क्या कहते हैं भाई, डायलिसिस। ठीक है, तो देखते हैं गोल्ड नंबर क्या होता है। तो रक्षी क्लोराइड की वह मात्रा जिस जो एक ग्राम सोडियम आ, क्लोराइड क्षार द्वारा होने वाले क्षार को स्कंदन को रोक देता है, उसको हम लोग कहते हैं स्वर्ण संख्या। अपोहन क्या है, डायलिसिस क्या है, इसको भी मैंने आप लोगों को अच्छे से बताया है। और ये मेरे यूट्यूब चैनल एक अलग से है पटेल chemistry क्लासेस, उसमें भी आप लोगों को अच्छे, अच्छे से मिल जाएगा। ठीक है, प्रश्न क्रमांक 25 देखते हैं, जो आपका सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है। प्रश्न क्रमांक 25, ये चल क्यों नहीं रहा। ठीक है, वाष्प दाब के आपेक्षिक अवनमन से क्या समझते हैं। देखो बच्चों, अगर आप लोगों को कहीं पर भी पूछा जाता है वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, तो कहने का मतलब होता है ये सीधा सीधा रिलेटेड है आपके राउल्ट के नियम से। किससे? राउल्ट के नियम से। ठीक है, तो आपको यहाँ पर थोड़ा इसके बारे में डेफिनेशन लिखना है हल्का सा, उसके बाद आपको बता देना है वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन होता क्या चीज़ है। फिर देखते हैं अमोनिया निर्माण के ओस्ट सॉरी नाइट्रिक, यहाँ पर थोड़ा सा प्रिंट मिस्टेक हो गया है बच्चों, ध्यान दीजिएगा आप लोग, क्योंकि ये होता है आपका एच एन ओ थ्री, इसको हम लोग कहते हैं नाइट्रिक अम्ल, है ना। और यहाँ पर आपको क्वेश्चन किया गया है नाइट्रिक अम्ल और अमोनिया, मतलब अगर यहाँ पर और या कुछ भी कंजक्शन देते तो उस कंडीशन पे हम लोग क्या करते, इसको मान लेते, लेकिन नाइट्रिक अम्ल को अमोनिया के निर्माण की ओस्टवाल्ड विधि का वर्णन किया करने के लिए बोला जा रहा है, तो ये सही नहीं है, है ना, क्योंकि हम लोग नाइट्रिक अम्ल का जो फॉर्मेशन करते हैं वो करते हैं ओस्टवाल्ड विधि से, और जो अमोनिया का फॉर्मेशन करते हैं वो करते हैं हम लोग हैबर विधि से। तो आप लोग इस अमोनिया को थोड़ा नेग्लेक्ट कर दीजिए। अब देखिए क्वेश्चन क्या बनता है आपके पास, नाइट्रिक अम्ल निर्माण की, नाइट्रिक अम्ल निर्माण की ओस्टवाल्ड विधि का वर्णन कीजिए। किसके आधार पर? इन तीन बिंदुओं के आधार पर। एक आपका नामांक रासायनिक सिद्धांत, सिद्धांत व रासायनिक समीकरण, दूसरा नामांकित चित्र, तीसरा कोई दो उपयोग। अब ये देखो मैंने जो बोला ना क्वेश्चन यहाँ पे आपको नीचे मिल गया। प्रश्न क्रमांक 26 देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, जो मैंने पिछले बताया, पीछे बताया जस्ट ही। प्रश्न क्रमांक 26 है, अमोनिया के निर्माण की हैबर विधि को समझाइए। ठीक है, उसके बाद देखो यहाँ पर N I C L four two minus, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन, इसको आप लोगों को कुछ नहीं करना पड़ेगा। N I C L four two minus अनुचुंबकीय है, जबकि N I C O four क्या है, प्रतिचुंबकीय है। इसके लिए भी आप लोग सेम लॉजिक लगाओगे। कौन सा सेम लॉजिक लगाना है आप लोगों को? सबसे पहले इसका क्या निकालोगे आप लोग, ऑक्सीडेशन नंबर निकालोगे। ऑक्सीडेशन नंबर जितना आएगा उसमें क्या करोगे आप लोग, इसको माइनस कर दोगे, तो फिर आप लोग सीधे सीधे जाओगे इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में। जितना इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आता है उसको फिल कर दीजिए। अगर इन केस इसके पास क्या बन जाता है भाई, इनके पास बन जाता है कोई आ, अगर इसके पास बन जाता है, एक मिनट, अगर इसके पास बन जाता है कोई ऐसा इलेक्ट्रॉन जो कि क्या हो, अनपेयर्ड हो, तो उस कंडीशन में भैया हमको ले लेना है सीधा सीधा क्या, हमको यहाँ पर यूज कर लेना है उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है इसका मतलब है कि यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा भैया ये रंगहीन कलरफुल, और जो कलरफुल होगा वो क्या होगा, अनुचुंबकीय, और जो कलरलेस होगा वो क्या होगा, प्रतिचुंबकीय। कलरफुल इज पैरामैग्नेटिक और कलरलेस इज डायामैग्नेटिक। ठीक है, मैंने क्या बोला, कलरफुल इज पैरामैग्नेटिक है ना। कलरफुल क्या होगा भाई, कलरफुल होगा आप लोगों का पैरामैग्नेटिक। ठीक है, उसी प्रकार से जो कलरलेस होगा वो होगा आपका डायामैग्नेटिक। क्या होगा, डायामैग्नेटिक। जो हाँ, सो चलिए बच्चों, बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूँ आप लोगों को ये समझ में आया होगा, और अगर इसके बारे में आप लोग और डीपली जानना चाहते हैं तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ कमेंट कीजिए ताकि हम लोग और अच्छे अच्छे वीडियो आप लोगों के लिए ला पाएँ। Thank you.